हेलो दोस्तो मैं संजर मिस्रा आपका सब्सक्राइब करता हूँ क्रिप्टो इंसेटर ये चनल पर दोस्तो पिछले 24 आवर से मार्केट जो है वहीं पर कंस्वालिडेट करता हूँ दिखा वीक लिग एंडल हमें क्लोजर मिल गया है कभी भी आपको directly in directly सामने से contact नहीं करेगा अगर कोई परसन मेरे नाम या मेरे चनल के नाम सबको contact करता है किसी प्रकार के लिए इनकी बात करता है तो उस परसन को सीधा सीधे ब्लॉक किजिए किजिए या फिर spam report किजिए क्योंकि ओपरसन आप साथ ठागी कर सकता दोस्तों आधना crypto market में आपको safe रखोगे तभी earning का मजले का होगे इसके लब आप अगर मुझसे contact करना चाता है उन सबको follow करना चाता डिटेल जो आपको description box में मिल जाता है ज्यादा डिटेल के लिए आप मेरे website tiptoinsaterta.com को विजट कर सकता दोस्तों आधना मैं कोई financial advisor नहीं हूं और चैनल पर without experience या without learning मैं कभी भी आपको trading करने किस साला नहीं देता हूं अगर आप मेरी कहीं बातों के basis पे trading या फिर investment करना चाता है तो make sure करें हो के राउंड में and closer हमें 21,000 support level जो है उसी के आसपास मिला and definitely highest जो reach किया था 21,868 dollar definitely वहां पे resistance है and अभी इस वक्त हम जरूर वापस से लगभग 1% का spike देखे हैं सुबह से अभी तक तो यहां से Monday आ गया है definitely volume आप expect कर सकतो आज से जो कि अभी सुबह में हमें नहीं देखने को मिला जो कि पिछले दो अपतों से हमें देखने को मिल रहा था कि Sunday onward जो है midnight के आसपास से हमें देखने को मिल रहा था momentum बट वो अभी missing है जो आज का दिन होगा वो हमें decider होगा कि ultimately zone का closer क्या green होने वाला है green in the sense की अभी जो recently हमने fallback देखा है क्या उससे हम एक important level 26,000 के तर बढ़ रहे हैं या फिर इसी zone में या फिर इसके नीचे closer मिल सकता है इसके उपर बात करूँगा सबसे पहले बात कर लेते हैं अभी one day के chart पे at least acoustic RSI है हमारे positive है momentum indicator भी जो है आपका बिल्कुल cross लेता हुआ दिख रहा है ये cross जो है जिस्ट बन रहा है अभी confirmation नहीं है confirmation आज के candle के closer के बाद मिलेगा बहुत important है कि हम इस direction में बढ़े है and definitely RSI 40 के towards अप्रोच कर रहा है इसकी बार जो है मैं बार-बार कह रहा हूं आपसे कि जरूर हम ऊपर की तरफ जाएंगे सबसे important resistance zone 23,000 के तरफ है वहाँ पे अगर हमें declination मिलता है हम वापस से नीचे आ सकते है towards 18,000 and अगर हम इसे clear भी करते है do remember हम एक बार फिर से revisit करने आएंगे नीचे के तरफ एक उसका जो बड़ा reason उसका reason है जो bitcoin का future का चार्ट उस पे cmE gap बहुत ही नजदीक आ गया है और अभी तक हमने break नहीं किया उसके को तो जरूर उससे close करने के को सबसे करेंगे लेकिन अभी इस वक्त जो Monday का move देख रहा है कि हम अभी continue करने वाले हैं और अगर आज का closer अभी candle जो है जहां पे है वहां पे या फिर हम हमारा candle green close होता है guys we are going to see upside move throughout this week इस भी हमारा monthly closer भी है तो वह हमारा impact करेगा definitely सबसे highest resistance 23,000 का वह आपको notice करना होगा तो Monday के chart पे हम जरूर positive है लेकिन एक macro level पे जो reversal की बात कर रहा हूँ वह reversal अभी उसके लिए confirmation ले इंजार करना पड़ेगा क्योंकि उससे पहले एक further dip हमें देखने को मिल सकता है लेकिन फिलहाल 1 hour की chart पे अच्छा का सा support line हमें देखने को मिला पिछले week बट उसे हमने continuously break किया 21 EMA अब हमें resistance दे रहा है 1 hour के chart पे definitely आपने देखा कि हमने 100 EMA line भी ब्रेक किया बट पिछले कुछ hour से हम वापस से reclaim किये 21 EMA अब हमें resistance दे रहा है 200 EMA, 100 EMA, सब के सब यहीं पे है सकोष्टिकारेसा की बात करो तो वह जरूर उपर जाता हो देख रहा है कि ऊपर back to back closer ले ले लेते हैं और वो closer अगर हमें 4 hour के chart पे भी मिल जाता है then definitely we are going to go towards 23,000 over the next 24 to 48 hours but अगर ऐसा करने में कामयाम नहीं होते हैं then still we need to see कि हमारा 21,000 का level जो support है वो कैसे behave करता especially evening hours का volume हो बहुत important होग 4 hour के chart पे हम below 20 आगे है तो बहुत crucial होगा अगर हम 1 hour के chart पे जो मैंने आपको momentum बता है वो अगले next 2 to 4 hour के अंदर hold नहीं कर पाता है 21,000 का level then हम definitely नीचे जा सकते हैं evening hours में तो इस चीज को mind में लेके चलना और MACD जो है उसके जो तरफ है इसारा कर रहा है RSI भी जो है resistance 60 के आसपास मिलता है वो अगर मिलता है तो definitely हम 40 के तो बढ़ता है तो अगर ऐसा कुछ होना है तो अगले 2 to 4 hour में हमें देखने को मिल सकता है ऐसा कुछ and 4 hour के chart पे बहुत important level 21,000 and last support is 20,800 के आसपास का support अगर वो level break होता है then definitely हम वापस से जा रहे है 19,000 and 18,000 को revisit करने के लिए आने वाले next 24 to 48 hours में भी तो दोनो possibilities है लेकिन दोनों का मैंने support and resistance बोला है अगर वो closer मिलता है देखने को हमें आने वाले hours में तो बहुत important होगा फिलाल याद रखना हमारे लिए सबसे major resistance zone यही है 21,300 अगर यह हम clear कर पाते हैं अगले आने वाले hours में 15 minutes के chart पे 1 hour के chart पे then definitely हम chances bright की हम 23,000 के तरफ बढ़ रहे हैं आने वाले next 48 hours में वही अगर यह level break होता और अगर हम 21,000 के level भी break कर देते हैं then there is a huge potential के हम सबसे पहले 20,800 के असपास and then उसके बाद 20,000 का level भी हम retest करने जा सकता है आने वाले couple of covers में तो इन दोनों side में भी market जा सकता है मैंने आपको weekend में भी कहा था कि अभी recently अगर कोई भी profit हुआ आपको इसलिए decline हो रहे है बहुत important last time हम इस level को retest करने जा रहे है और इस level को अभी fake out कह सकते हो अगर हम इसे support की तरफ behave कर देते हैं वही अगर यह drop होता है 21,000 का level this time भी तो as per strategy video भी हमारा level नीचे की तरफ में expect करता हूँ आने वाले hours में तो इस जिसको याद रखना आपको and long and short के position में आपको ज्यादा कुछ changes देखने को नहीं मिल रहे है reason being कि price जो है वहीं पे चल रहा है and इसी zone के अंदर अभी भी हमारा short का position बना है तो definitely hold करता हूँ देख रहा है and इसलिए market में थोड़ा बहुत बोरियत आपको दिख रहा होगा overall हमें जो closer मिला है वो weekly chart पे चरूर इस red line से bonds देखने को मिला जो कि expected इतना बड़ा bonds नहीं जो कि हमारे RSI को safety zone में पहुंचा दे अभी भी हम 30 के below trade कर रहे है weekly chart पे and do remember historically हमने कभी भी closer जब भी लिया है weekly chart पे इसके below ऐसा 2012 से पहले ही हुआ था जब हमारे को ज्यादा डेटा नहीं था जहापर हमें डेटा बनता हुआ दिख रहा था वहां के बाद लग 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 15 जनवरी 2015 के आसपास weekly closer 30 के below देखने को मिला था but I am expecting a huge bonds क्योंकि जब जब इस जगह पे गया है huge bonds जो हमें RSI पे देखने को मिला है and sudden bonds जो होता है वह आपको 10-20% तक का भी move दिला देता है तो जरूर इसके लिए ready रहना लेकिन जो मैंने आपको नीचे का move बोला है वह possible है अगर हम यह level जो current level of support है current level of resistance है वह अगर clear करते है with volume then only हम उस तरफ बढ़ सकते है and अगर ऐसा कुछ होता है then definitely we can't say कि अभी bottom जो था जो recent bottom जो हमने देखा है वह bottom बॉटम होगा इस wave का but yes उसी के आसपास होगा definitely one day के chart पे confirmation में भी time है I am expecting some confirmation जो कि अभी तक one day के chart पे में देखनों का नहीं मिला 4 hour के chart पे जुरूर bullish divergence बनता हो देखा है जो कि हमारा भी play out भी हो रहा but ऐसा ही कुछ pattern हमें चाहिए one day के chart पे जो कि possibly आने वाले next 10 days के अंदर बनता हो देखेगा but फिलहाल जो है Bollinger Band excuse होता हो देख रहा पिछला 24 hours पहले भी मैंने वर्ण किया कि अगर यह level continuously हमें rejection देता है then definitely हम वापस से एक dip देख सकते है Recently instead कि हम बाद में देखें वहीं अगर हम excuse की बात करें तो यह pattern अभी excuse होता जागा जितना लंबा time देगा सबसे major resistance as per this 22,800 का level ही मैं कहूंग बहुत important resistance zone होगा तो इसके ऊपर नजर रखना as per current day and definitely आने वाले days में इसके ऊपर जो भी update होगा मैं आपको बताऊंगा different chart पे जो हमें closer मिला है वह भी कैसे है क्योंकि green weekly candle close हुआ तो जरूर एक मामूली सा relief देखने को मिला है weekly chart पे but reversal जो pattern हमें volume के साथ चाहिए वह अभी इंतिजार में है gold का price जरूर जरूर जो है spike लेता हो देख रहा है morning hours में and same चे DXY decrease होता हो देख रहा है and this is not the first time 10 year में के नीचे हम जा रहे है but this is the important level because हम 103.802 को आज test करेंगे अगर हम इसके नीचे या फिर इसके below closer लेते हैं back to back अगले तीन दिन then there will be a huge relief rally जो कि आप expert कर सकते हैं अगर यहां से bonds मिलता 24 to 48 hours में तब फिर से एक बार हमें declination देखने को मिल सकता overall market में उसके लिए ready रहना आपको and जरूर मेरी नजर बनी हुई है Dominance chart पे जरूर 43.30 के आसपास trade कर रहा है Dominance chart क्योंकि सब कुश्टिक RSI नीचे है सारे indicators नीचे है इसलिए हमें एक अच्छा कासा shift देखने को मिला है पिछले कुछ दिनों में and यह level of support and resistance behave करेगा definitely पहले support दे रहा था and बहुत important है इस level को कुछ जो अगले आने वाले hours है उसमें retest करेगा 10 EMA line को and 10 EMA line अगर retest हो के फिर से fail होता then definitely हम फिर से कह सकते है कि towards 40 बढ़ रहे है but उससे पहले यहां पे अभी भी हमें bonds मिल सकता भले short question अभी दिख रहा है closer नहीं हुआ तो पहली बात closer होने तक का जार करो and definitely USDT के dominance chart जरूर sideways action दिखा रहा है and expected zone 50 के आसपास हमें resistance दिख रहा है so interesting है अगले 2-3 दिन में क्या हम इस level को hold करने वाले then still chance कि हम another spike देख सकते हैं इसके लिए भी आपको रख्याद रखना है नजर में रखना है and Ethereum BTC chart पे जरूर जो है बहुत अच्छा खासा move दिखाया कल के दिन भी हमें candle मिला closer red लेकिन हम गए 0.059 level retest करने के लिए and आज इस वक्त हम green candle बना रहे हैं acoustic RSI उपर है momentum indicator उपर है RSI हमारा bullishness so कर रहा है as per BTC pair में है 50 के अबब हम maintain करने के courses कर रहा है and definitely वहीं नहीं हो सकता है हम 0.0645 तक भी जाया लेकिन उससे पहले अगर Bitcoin में momentum shift होता है नीचे के तरफ तो उस पर भी नजर रखना होगा क्योंकि वह भी इसको impact कर सकता है dominance chart पे भी नजर रखना होगा तो बहुत important है but yes this level is something जो हमें retest करता हुआ दिख सकता आने वाले 2-3 weeks के आसपास and ethereum usd chart पे जरूर bitcoin की तरह भी एप कर रहा है 21 यह हमें retest करने के लिए हम courses कर रहा है but हमें resistance मिल रहा है जब इस जगह पे था तब मैंने आपका तब आपका तब आपका कल के दिन जो peak reach हुआ $1,277 आज इस वक्स जो है closer भले ही नीचे मिला लेकिन वो level reach हुआ रहा है आज भी यह continuation देख रहा है and I am expecting $1,300 will be tested by today but इस चीज को impact करेगा bitcoin का move bitcoin का next coming जो 2-3 hours का move है वो बहुत important बने वाला है अगर हम 21,000 के level को hold करते 21,300 के उपर back to back closer लेते है 15 minutes and 1 hour के chart पर then guys we are going to see 23,000 by next 48 hours otherwise we will still hanging around और या फिर हम नीचे जा सकते हैं तो इसके लिए ready रहना है इसके उपर कोई भी update होगा तो मैं जरूर दूँगा चैनल पर चैनल को subscribe नहीं किया तो जरूर subscribe कर लो bell notification पर क्लिक कर दो तो दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही मिलता हूं जल लग लेकि इसी वीडियो में अब तक ले थैंक्यू धन्वाज जयए